गुड मॉर्निंग एवरीवन मैं Dikshit Joshi, Navjyoti global school Putgaon Sakat से। आज आपको कक्षा तीन की हिंदी रिमझिम का पाठ आठ, बंदर बाट पढ़ाऊँगा। यह एक दृश्य है, ठीक है? चलिए देखिए बंदर बाट। पहला दृश्य, कोई कमरा। कमरे के बीच में एक मेज है जिस पर मेजपोश पड़ा है जो कि आगे से ढका है। मेज पर एक एक रोटी का टुकड़ा है। मेज के नीचे एक तराजू रखा है पर दिखाई नहीं देता। म्याऊं म्याऊं की आवाज़ होती है और दाहिनी तरफ़ से काली बिल्ली और बाईं तरफ़ से सफ़ेद बिल्ली प्रवेश करती है। ठीक है, ये एक दृश्य है। काली बिल्ली बोलती है, बिल्ली बहन नमस्ते। सफ़ेद बिल्ली बोलती है, नमस्ते बहन नमस्ते। फिर काली बिल्ली बोलती है, अच्छी तो हो। सफ़ेद बिल्ली बोलती है, अच्छी क्या हूँ, भूखी हूँ। फिर काली बिल्ली बोलती है, मैं भी भूखी हूँ। सफ़ेद बिल्ली बोलती है, खाने को कुछ ढूंढ रही हो? काली बिल्ली बोलेगी फिर, उस खोज में मैं भी निकल निकली हूँ, मुझे महक रोटी की आती। सफ़ेद बिल्ली बोलती है हाँ। फिर काली बिल्ली बोली, हाँ मेरी भी नाक बताती पास कहीं है, रखी मेज पर है वो रोटी, लपकूं कोई आए न जाए तो। काली बिल्ली बोली, तू डर, मैं तो लेने चली। काली बिल्ली लपकती है और रोटी लेके भागने लगती है। ठहर, कहाँ भागी जाती है रोटी लेके, रोटी मेरी। फिर काली बिल्ली बोली, रोटी तेरी कैसे तेरी, रोटी मेरी। सफ़ेद बिल्ली बोलती है, मैं ना देखती, मैं ना दिखाती तो तू जाती। काली बिल्ली बोलती है, अच्छा क्या मैं खुद ना देखती, क्या मेरी दो आँखें नहीं हैं? डरती थी उस तक जाने में, जा डरपोक कहीं की, जा भग, रोटी मेरी। सफ़ेद बिल्ली बोली, रोटी कह दे रही मेरी, मैं ले जाने तुझे ना दूँगी। काली बिल्ली बोली है, देख राह से मेरी हट जा, ले जाऊँगी तुझे ना दूँगी। फिर सफ़ेद बिल्ली बोलती है, देखूँ कैसे ले जाती है, जो पहले देखे हक उसी का है रोटी पर। काली बिल्ली बोलती है, पहले दौड़ दौड़ के ले ले, पहले उसका हक रोटी पर, रोटी पर पहला हक मेरा। सफ़ेद बिल्ली बोलती है, मैं कहती हूँ रोटी मेरी। फिर काली बिल्ली बोलती है, मैं कहती हूँ रोटी मेरी। दोनों झगड़ते हैं, रोटी मेरी रोटी मेरी कहकर एक दूसरे पर पर गुर्राती है। बंदर का प्रवेश, बंदर आता है फिर, क्यों तुम दोनों झगड़ रही झगड़ रही हो? तुम कहती हो रोटी मेरी, सफ़ेद बिल्ली से। तुम कहती हो रोटी मेरी, काली बिल्ली से बोलता है, ठीक है, दोनों से ऐसे बोलता है बंदर। रोटी किसकी? मैं इसका फैसला करूँगा, चलो कचहरी, मेरे पीछे पीछे आओ। बंदर दोनों से रोटी छीन के अपने हाथ में ले लेता है। दोनों बिल्लियाँ पीछे पीछे जाती है। दूसरा दृश्य, दूसरा दृश्य, ठीक है, तो फिर दूसरा दृश्य स्टार्ट होता है। दूसरा दृश्य, बंदर की कचहरी। बंदर मेज पर बैठा, रोटी का टुकड़ा सामने रखा। दो, दोनों बिल्लियाँ ठीक है, दोनों बिल्ली को बिठाता है मेज़ पर, कहता है कुर्सी पे मतलब बैठ जाओ सामने। बंदर मेज़ पे बैठा, टुकड़ी का रोटा साम रोट, टुकड़ा सामने रखा। दोनों बिल्लियाँ मेज़ के सामने इधर उधर खड़ी रही, बैठी नहीं, खड़ी रही, ठीक है। तो फिर बंदर सफ़ेद बिल्ली से बोलता है, बोलो तुमको क्या कहना है? सफ़ेद बिल्ली बोलती है, श्रीमान पहले मैंने ही रोटी देखी थी, इससे रोटी पर पूरा हक मेरा बनता है। फिर बंदर काली बिल्ली से, बोलो तुमको क्या कहना है? काली बिल्ली बोलती है, श्रीमान पहले मैं झपटी थी रोटी लेने, इससे रोटी रोटी पर मेरा हक पूरा बनता है। बंदर सफ़ेद बिल्ली से, एक आँख से देखी थी या दोनों आँखों से? सफ़ेद बिल्ली, दो आँखों से, दोनों आँखों से। फिर बंदर काली बिल्ली से बोलता है, एक टांग से झपटी थी या दोनों टांगों से? काली बिल्ली बोलती है, दो टांगों से, दोनों टांगों से। बंदर, तुम दोनों का था गवाह भी? पूछता है उनसे, क्या तुम दोनों का गवाह भी था? दोनों बिल्ली बोलती है, कोई कहीं ना कोई, कोई ना कहीं, कहीं कोई नहीं था, कहती है हाँ दोनों बिल्लियाँ। फिर बंदर बोलता है, बात बराबर बात बराबर, मेरा फैसला है कि रोटी तोड़ तोड़ कर तुम्हें बराबर दे दी जाए, मेरे पास धर्म कांटा है। बंदर मेज के नीचे से तराजू निकाल कर लाता है, दो हिस्सों में तोड़कर दोनों पल्लों पर रखता है और उठाता है, एक पल्ला नीचे रहता है और दूसरा ऊपर। बंदर, यह टुकड़ा कुछ भारी निकला, इसमें से थोड़ा खाकर हल्का कर दूँ। फिर तराजू उठाता है, अब पहला पलड़ा ऊपर है और दूसरा नीचे। बंदर, अब यह टुकड़ा भारी निकला, अब इसको थोड़ा खा के हल्का कर दूँ। फिर तराजू उठाता है, अब अब पहला पलड़ा नीचे हो गया और दूसरा ऊपर। बंदर बंदर बोलता है, अब यह टुकड़ा भारी निकला, टुकड़े भी कितने खोटे हैं, एक दूसरे को छोटा दिखलाने में ही लगे हुए हैं। मुँह थक गया बराबर करते करते और तराजू उठा उठा कर हाथ थक गया। बिल्लियों को बंदर की चालाकी का पता चल गया। हाथ मलती हुई बड़ी उदासी से एक दूसरे को देखते हुए सफ़ेद बिल्ली बोलती है, आप थक गए, अब ना उठाए और तराजू। काली बिल्ली बिल्ली बोलती है, फिर बचा खुचा जो उसको दे दे, हम आपस में बांट खाएँगी। बंदर बोलता है, नहीं नहीं, तुम फिर झगड़ोगी, मैं झगड़े की जड़ को ही काट देता हूँ, बचा खुचा भी खा लेता हूँ। इतना कहकर बची खुची रोटी भी बंदर खा जाता है और तराजू लेकर भाग जाता है। दोनों बिल्लियाँ आपस में झगड़ झगड़ा कर बैठी, बुद्धि अपनी खोटी, अब पछताने से क्या होता, बंदर हड़पा रोटी। हरिवंश राय बच्चन जी ने एक कहानी लिखी, ये दृश्य लिखा है, नाट्य दृश्य। चलिए इसके प्रश्न उत्तर देख लेते हैं। लड़ाई झगड़ा, दोनों बिल्लियों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी? रोटी थी, ठीक है। उनके झगड़े का हाल कैसे निक, निकाला गया, कैसे निकाला गया उनका झगड़े का हल? बंदर ने रोटियां खा के उनको सबक सिखा दिया, ठीक है। तुम किस किस के साथ अक्सर झगड़ते हो? झगड़ते समय तुम क्या क्या करते हो? जब तुम किसी से झगड़ते हो तो तुम तुम्हारा फैसला कौन करवाता है? ये तुम्हारी खुद की विचार है, तुम खुद ही लिखो, ठीक है। फिर है जूले। लेह में लेह में लोग एक दूसरे से मिलने पर एक दूसरे को जूले कहते हैं। मिलने पर दोनों बिल्लियाँ एक दूसरे को नमस्ते कहती है। तुम इन लोगों से मिलने पर क्या क्या कहती हो? तुम्हारी सहेली दोस्त, तुम्हारे शिक्षक, तुम्हारे दादा दादी, तुम्हारे दादा नानी, तुम्हारे, तुम्हारी दादी और नानी, ठीक है, तुम्हारे बड़े भाई बहन। अब पता लगाओ तुम्हारे साथी कक्षा में कितने अलग अलग तरीके से नमस्ते करते हैं, ठीक है। नमस्ते करने के कितने तरीके बता देना हैं। गुड मॉर्निंग कहते हैं हम लोग, कोई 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 सुप्रभात कहते हैं, ठीक है, नमस्ते प्रणाम ऐसी चीज़, ठीक है। फिर तुम्हें क्या लगता है अगर बंदर बीच में नहीं आता तो तुम्हारी राय से रोटी किस बिल्ली को मिलनी चाहिए थी? उन दोनों पे पंगा होता है, फाइटिंग होती, अब रोटी क्या पता कौन ले जाता है, तो अनुमान लगा सकता है, ठीक है। फिर बंदर ने बिल्लियों से यह सवाल क्यों पूछा होगा कि उन्हें रोटी एक आंख से देखी थी या दोनों आंखों से, एक टांग से झपटी थी या दोनों टांगों से? ये भी बताना है आपको, अपनी क्षमता अनुसार बताइएगा, ठीक है। बंदर बाट, कहानी का शीर्षक बंदर बाट क्यों है? क्योंकि बंदर ने क्या किया, रोटी को बांट बांट के खुद ही खा गया, ठीक है। तुम नाटक को क्या नाम देना चाहोगे? ठीक है, जो शीर्षक तुमने दिया उसे सोचने का कारण बताओ। माप तोल, बंदर ने रोटी बराबर बांटने के लिए के लिए तराजू का इस्तेमाल किया। तराजू का इस्तेमाल चीज़ों को तोलने के लिए करते हैं। नीचे दी गई चीज़ों में से किन चीज़ों को तोल तोल कर खरीदा जाता है, ठीक है। आप लोगों को इन चीज़ों को तोल कर बताना है, ठीक है। फूलों को, अनाज, केला, इनको किसमें तोलते हैं, ठीक है। जो चीज़ें आपको आती है वो चीज़ें लिखिएगा। फिर तोलते वक्त एक पल्ले में तोली जाने वाली चीज़ रखते हैं और दूसरे पल्ले में तो तोलने के लिए बाट। बाट किस धातु या चीज़ का बना होता है, पता है आपको? बाट बाट लोहे का बना होता है, ठीक है। बाट तोली जाने वाली चीज़ चीज़ का वजन बताता है। वजन किलोग्राम या ग्राम में बता, बताया जाता है। पता करो बाज़ार में कितने किलोग्राम या ग्राम के बाट मिलते हैं। फल वाले, सब्जी वाले, परचून की दुकान से पता करके लिखो, ठीक है। आप इसमें लिख देना दो किलो, पाँच किलो, एक किलो, दस किलो और बीस किलो लिख देना, ठीक है। वाह क्या खुशबू है, बिल्लियों को रोटी की महक आ रही थी। तुम्हें किन के पकने की महक अच्छी लगती है, ठीक है, इसको लिखना है आपको। और किन किन, खाली एक्टिविटी लिखना नहीं है आपको, बस पढ़ना है। और किन किन चीज़ों की महक आती है जो खाने में जुड़ी नहीं है, जैसे साबुन की सुगंध, जूते की पॉलिश की गंध आदि। आगे पीछे, मुझे महक रोटी की आती, इस वाक्य को इस तरह भी लिख सकते हैं, मुझे रोटी की महक आती। तुम भी इसी तरह नीचे दिए गए वाक्यों के शब्दों को आगे पीछे करके लिखो। उसी खोज में मैं भी निकली, मैं भी उसी खोज में निकली, ठीक है। रखी मेज पर है वो रोटी, वो रोटी मेज पर रखी है। डरती थी उस तक जाने में, मैं जा मैं डरती थी उस तक जाने में, ठीक है। मैं ले जाने तुझे ना दूंगी, तुझे मैं ले जाने ना दूंगी। जो पहले देखे उसका हक उसी का है रोटी पर, रोटी पर उसी का हक है जो पहले देखे, ठीक है। एक और बंटवारा, अगले दिन दोनों बिल्लियों को एक तरबूज मिला। दोनों सोचने लगी इस तरबूज पर कैसे बांटा जाए। तो फिर फिर से बंदर आ गया, आगे क्या हुआ होगा, ठीक है, आपको बताना है। उसके बाद माथा पच्ची है ये, कट्टो बिल्ली आ गई, इसका एक्टिविटीज़ है आपकी खाली, ठीक है। बंदर बाट कभी बंदर बाट पार्ट भी आपका finish. Have a good day everyone.